माशाअल्लाह सुभान अल्लाह आखिरकार Anju Pakistan से Fatima बनकर चली आई। क्या उन्हें Pakistan ठीक नहीं लग रहा था? छह महीने हो गए थे Anju को Pakistan गए हुए, लेकिन जब Pakistan से लौटी तो वो Fatima बनकर लौटी। Fatima, वही Fatima जो हिंदुस्तान से Anju बनकर जाती है। आज से ठीक छह महीने पहले सीमा हैदर हिंदुस्तान आती हैं और सीमा हैदर के बाद Anju Pakistan में चली जाती हैं और Pakistan में किसी व्यक्ति से शादी कर लेती हैं और वहां Fatima बन जाती हैं। बहुत सारे मीडिया वालों का रिपोर्ट आया वहां से कि Fatima को यही ठीक लग रहा है, अच्छा लग रहा है, अब Pakistan में ही रहेंगी। बहुत सारा अ, मीडिया का यह भी रिपोर्ट आया कि अब इन्हें घर भी मिल गया है, इन्हें जमीन जायदाद भी Pakistan में मिल गए हैं। लेकिन आखिरकार छह महीने बाद वही Anju Pakistan से Fatima बनकर हिंदुस्तान क्यों लौट आई? क्या उन्हें बच्चों का अ, बच्चों को देखना था या अपने पति को देखना था या अपने गांव वालों को देखना था या अपने हिंदुस्तान को देखना था? जब हिंदुस्तान में कोई पति नहीं मिला और अपने पहले वाले पति यानी अरविंद को छोड़कर जब Pakistan चली जाती है कोई दूसरे पति के लिए, तो महिला मतलब अ, क्या हो सकता है? वो महिला, उस महिला के दिल और दिमाग में क्या हो सकता है? कहा यह भी जा रहा था कि जब सीमा हैदर हिंदुस्तान आई तो सारे बच्चों को अपने ले आई। कहते हैं ना कि कम से कम बच्चों को तो अ, ले जाना चाहिए, ले आना चाहिए, लेकिन अ, जो है कि बच्चों को भी ये छोड़कर चली गई और बच्चों का भी मोह माया इस Anju के पास नहीं था जो हिंदू Pakistan से Fatima बनकर आई है। आपसे ठीक छह महीने कहानी शुरू होती है, लेकिन उससे पहले हम अपना परिचय दे दें। अब नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अमित कुमार। आप देखना शुरू कर चुके हैं TV Samachar. इन दिनों जानते होंगे कि कल से सोशल मीडिया पर चारों तरफ वायरल हो रहा है कि Anju गई Pakistan, अब Pakistan से Fatima बनकर चली आई है। जब एयरपोर्ट पर मीडिया वालों ने पूछा Fatima से यानी Anju से, तो वो कही मैं हैप्पी हूं। भाई किस बात की खुशी है आपको? ये तो ठीक नहीं है। आप मतलब हिंदुस्तान आती हैं और कहती हैं मैं खुशी हूं, मैं खुश हूं, और हिंदुस्तान वासियों के दिल और दिमाग में क्या चल रहा है आपके प्रति आपको पता नहीं है। आप Fatima बनकर Pakistan रह रही थी, ठीक है, हिंदुस्तान वाले ठीक कह रहे थे, ठीक है, अब अपना धर्म परिवर्तन करवा लिया आपने, अब कोई ऐतराज नहीं, ठीक है, वहीं रहिए, आपको घर जा, जायदाद और सब चीज मिल गया, धर्म मिल गया, अपना जो है कि शोहरत मिल गया, अ, सम्मान भी हो गया वहां Pakistan में आपका। तमाम सारे ड्रोन से वीडियो बन रहे थे, फुटेज आ रहे थे सामने, और बहुत खुश थी आप Pakistan में। लेकिन हिंदुस्तान जब लौटी तो अ, मीडिया वालों ने सवाल पूछा तो आप कह रही हैं कि मैं बहुत खुश हूँ, हैप्पी हूँ।
मतलब इंग्लिश लैंग्वेज बोलने लगी। अरविंद अपने पहले वाले पति अरविंद को छोड़कर गई और दो बच्चों को छोड़कर गई Pakistan. उस सभी आप खुश थी क्योंकि अपने पति से, पहले वाले पति अरविंद से कहने, कह रही थी कि मैं जयपुर आई हूँ, मैं घूम रही हूँ, मैं ये कर रही हूँ, वो कर रही हूँ, शॉपिंग कर रही हूँ, फिर लौट के चली आऊँगी। लेकिन बाद में पता चलता है कि आप तो Pakistan की सैर कर रही हैं, आप तो Pakistan वाले प्रेमी से प्यार करने गई हैं। और बाद में ये भी पता चला कि आप शादी कर ली, अंजू से Fatima बन गई। मतलब हिंदुस्तान वाले को क्या बेवकूफ़ आप बना रहे हैं। अब पहले वाले पति कह रहे थे कि जब हिंदुस्तान कभी लौटेंगी अंजू Fatima बनकर तो हिंदुस्तान में पहले हिंदुस्तानी पुलिस से मिलना पड़ेगा और मैं तो उन्हें नहीं रखूँगा, ना बच्चों से मिलने दूंगा। और अंजू के माँ बाप भी कह रहे थे कि मतलब हमारी बिटिया ठीक ठाक नहीं की है, बहुत गलत की है। और जब कोई Pakistan से आता है, आपको पता ही होगा, जब कोई पाकि-, Pakistan से आता है तो बाकायदे जो है कि वहाँ हिंदुस्तानी पुलिस होते हैं, उनको से मिलना पड़ता है, तभी आपको जो है कि Pakistan से हिंदुस्तान आने दिया जाएगा। लेकिन सोचने वाली बात है कि मतलब अंजू क्यों चली आई हिंदुस्तान Pakistan से Fatima बनकर। आप लोगों की राय क्या है? अंजू क्या वहाँ, अंजू को वहाँ टॉर्चर किया जा रहा था, क्या वहाँ परेशान किया जा रहा था, क्या अंजू को वहाँ रहकर मन नहीं लग रहा था, या अंजू के बच्चे हिंदुस्तान में जो रह रहे थे पति के थोड़ा सा आ, मतलब मोह माया था, या फिर वैसे ही ये बहाना बनकर चली आई। तो ये भी सवाल उठता है कि क्या अब अंजू जो है पाकि-, हिंदुस्तान से Pakistan फिर जाएंगी या नहीं जाएंगी। हालांकि Pakistan वाले पति का एक रिपोर्ट आया कि अंजू गई हैं अपने हिंदुस्तान घूमने, अपने पति से मिलने, अपने बच्चों से मिलने और फिर Pakistan लौटकर चली आएंगी। लेकिन आप लोग क्या कुछ कहते हैं, आप लोगों के दिल और दिमाग क्या कुछ कहते हैं, एक बार ज़रूर कमेंट करके बताएं। लेकिन ठीक लगा कि नहीं आप लोगों को? स्वागत किए आप लोग जब Pakistan से हिंदुस्तान आई Fatima बनकर अंजू, तो आप लोगों को कैसा लगा एक बार कमेंट करके ज़रूर बताएं। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हर लोगों तक जाए और मतलब कमेंट करें, अपना राय दें और लेते आपसे अलविदा। देखते रहिए TV Samachar. नमस्कार।